Now students <clears throat> देखिए अब हम इस क्लास में एक छोटा सा टॉपिक करेंगे, कुछ स्पेशल केसेस हैं, ठीक है, जहां पर आपको जीआई देखने को मिलता है, ठीक है। लास्ट क्लास बच्चों आपने करी होगी, तो आइए देखते हैं। लास्ट क्लास थी आपकी Cycloalkanes की, याद है? और इस क्लास में हम देखेंगे कुछ स्पेशल केसेस जहां पर आप नोट कर सकते हो, Special Cases of G.I, है ना, ऑफ जीआई, कुछ स्पेशल कंपाउंड्स होंगे जो जीआई आपका शो करते हैं, ठीक है ना। अच्छा चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बच्चों आपका Cummulenes, ठीक है। अब Cummulenes क्या होता है, ध्यान से सुनिए। Cummulenes में आपको कॉन्सेक्यूटिवली डबल बॉन्ड मिलेंगे कार्बन कार्बन के बीच में, यानी कि लगातार कार्बन कार्बन के बीच में कार्बन की चेन होगी एक, और कार्बन कार्बन के बीच में लगातार डबल बॉन्ड होंगे, ठीक। चलो, तो कॉन्सेक्यूटिव डबल बॉन्ड आपको मिलेंगे। क्या मिलेंगे आपको? कॉन्सेक्यूटिव मतलब लगातार आने वाले, कॉन्सेक्यूटिव डबल बॉन्ड यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे इन कंपाउंड्स में। इनको हम क्या बोलते हैं? Cummulenes बोलते हैं, ठीक है। कॉन्सेक्यूटिव डबल बॉन्ड्स आपको देखने को मिलेंगे। अब देखिए बहुत आसान है, इसमें कुछ आपको करना नहीं है, बहुत आसान है, ध्यान से सुनिए। पता है, अगर आपके लगातार आने वाले जो डबल बॉन्ड है अगर इवन होंगे तब तो वो जीआई शो नहीं करेंगे, सुन लिया। लेकिन अगर लगातार आने वाले कार्बन कार्बन के डबल बॉन्ड ऑड नंबर में होंगे, सुन लीजिएगा ध्यान से, तो वो जीआई शो करेंगे। क्या सर? सुनिए, आइए पहले मैं ना आपको एक एग्जांपल दे दूं तो आपको अच्छा लगेगा। देखिए स्टूडेंट्स, यदि मान लीजिए ऐसा हो कोई कंपाउंड, ठीक, जस्ट एग्जांपल दे रहा हूं आपको, ठीक। अब भाई कोई कंपाउंड होगा, इसकी वैलेंसी सब कार्बन की कहीं ना कहीं से कंप्लीटेड होगी, उसको आप छोड़ो, ऐसा कंपाउंड है। ध्यान से सुनिए, आपको कार्बन को नहीं काउंट करना है, आपको कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड कितने हैं उनको काउंट करना है। सुना, देखिए जैसे कि यहां देखिए, एक बॉन्ड ये है कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड, एक यहां से मिला, ठीक, और एक यहां से मिला, कितने हो गए? One plus one is equals to two, और टू कैसा नंबर है? इवन है, टू इवन नंबर है, तो ये जीआई नहीं शो करेगा, not show GI, ठीक, ओके। कार्बन को नहीं काउंट करना बच्चे, कार्बन को काउंट करते हैं। कार्बन तो एक दो तीन ऑड है, कार्बन नहीं, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड है और कॉन्सेक्यूटिव होने चाहिए। क्यूमुलिन से ये देख लो, क्यूमुलिन का एग्जांपल है, डबल बॉन्ड के बाद फिर से डबल बॉन्ड आ रहा है, ठीक, तो ये नहीं करेगा। लेकिन अगर यहीं पर मैं आपको ऐसा एग्जाम्पल दे दूं, ध्यान से जरा चेक करिएगा, मान लीजिए ऐसा है, carbon double bond, carbon double bond, carbon double bond, carbon, तो सुनो कार्बन नहीं काउंट करना है, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड कितने हैं वो आपको काउंट करने हैं, ठीक। चेक कर लीजिए, एक दो तीन है, तो थ्री है यहाँ पर, थ्री कॉन्सेक्यूटिव डबल बॉन्ड है कार्बन कार्बन के बीच में, तो थ्री क्या होता है आपका? ऑड होता है, ठीक। और थ्री अगर आपका ऑड होता है बच्चों, ठीक है ना, तो ये आपका जीआई शो करेगा। So it will show GI, it will show GI, बस यही है और क्या, बस अब सवाल कर लीजिए। देखिए सबसे पहले नोट लगाइए अपनी कॉपी में, क्या, odd number of consecutive double bonds can exhibit GI, okay, odd Number of consecutive of consecutive double bond of consecutive double bond can exhibit GI। Can can क्यों लिखा है? क्योंकि आपको ग्रुप भी तो चेक करने होंगे ना, समझो जरा। <laughs> ठीक है ना, सुनो ध्यान से एक चीज़ और, यहाँ पर देख लेना, यहाँ ए होना चाहिए, यहाँ बी होना चाहिए, यहाँ सी होना चाहिए, यहाँ डी होना चाहिए, मतलब समझ रहे हो। ये अब आपकी टर्मिनल साइट ये वाला और ये वाला, जो एक्सट्रीम कार्बन होंगे लेफ्ट वाला, इस पूरे को एक सिस्टम मानते हुए, ठीक, ये वाले कार्बन और ये वाले कार्बन पे अलग अलग ग्रुप होने चाहिए, इस कार्बन पे अलग अलग ग्रुप और इस कार्बन पे अलग अलग ग्रुप होने चाहिए, ये भी चेक करना है, इसलिए लिखा है कैन एग्जिबिट, है ना। अगर मान लो यहाँ भी ए हो और यहाँ भी ए हो तो एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है ना, can exhibit, can exhibit GI, ठीक है ना। चलिए अब आइए आपको एक एग्जांपल दे देते हैं, जैसे कि मान लो C double bond C double bond C double bond C है, ठीक, यहाँ पे ए लगा हुआ है और यहाँ पे बी लगा हुआ है, यहाँ पे ए लगा हुआ है, यहाँ पे बी लगा हुआ है, ठीक। सबसे पहले आप क्या चेक करोगे कि ये Cummulenes है, हाँ, carbon double bond carbon double bond carbon, लगातार डबल बॉन्ड आ रहे हैं। अब जो भी डबल बॉन्ड आ रहे हैं वो कितने हैं टोटल, है ना। तो देखो मैं यहाँ बॉक्स में बंद करके देख रहा हूँ, इस पूरे को एक सिस्टम ऐसे करके मान लोगे आप, ठीक है ना, और काउंट करिए एक बार, दो बार, तीन बार, थ्री डबल बॉन्ड्स हैं, कितने हैं, थ्री डबल बॉन्ड्स हैं और थ्री डबल बॉन्ड्स हैं, जो भी बच्चों यहाँ पर वो ऑड हैं, ठीक है ना, थ्री डबल बॉन्ड्स तो हैं और थ्री एक ऑड नंबर है, पूरी दुनिया को पता है, आपको भी पता है, ठीक, ये ऑड नंबर है और ऑड नंबर है तो ये जीआई शो कर सकते हैं। अभी चेक करना पड़ेगा करेंगे कि नहीं करेंगे ना। चेक करने के लिए क्या करोगे आप, जो एक्सट्रीम कार्बन्स दिखाई पड़ रहे हैं, है ना, एक्सट्रीम लेफ्ट में यानी कि ये वाला कार्बन और एक्सट्रीम राइट में यानी कि ये वाला कार्बन, इस कार्बन पे दोनों ग्रुप अलग अलग होने चाहिए और इस कार्बन पे भी दोनों ग्रुप अलग अलग होने चाहिए। तो चेक कर लीजिए, यहाँ ए और बी है और यहाँ भी ए और बी है, so it will show GI, it will show GI, so it will exhibit GI, ठीक है, ये जीआई एग्जिबिट करेगा। और एक और बात बताता हूँ, सिस और ट्रांस, यस, यहाँ पर आपका जो है, ठीक है, यहाँ पर आपका सिस और ट्रांस भी पॉसिबल है, वो तो आप पहचान लोगे ना, दोनों एक तरफ ए हैं तो सिस और नहीं तो फिर ट्रांस हो जाएगा ना, इन दोनों को ऐसा कर दो तो ट्रांस हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, ये चलिए अब आपको एक क्वेश्चन देते हैं, देखते हैं आप क्या करोगे। Which of the following exhibit GI, है ना, क्वेश्चन है, which of the following, which of the following exhibit GI, ठीक है ना। अब देखिए कुछ ऑप्शंस आपको दे के रखें। ऑप्शन ए में आपको बच्चों कुछ ऐसा कंपाउंड इन्होंने दिया है ना, यहाँ एक मिथाइल लगा हुआ है और इसी तरीके से यहाँ एक मिथाइल लगा हुआ है, ठीक। ऑप्शन बी में स्टूडेंट्स इन्होंने आपको कुछ ऐसा दिया, ठीक, ओके, और यहाँ पर इन्होंने सी एल दिया, यहाँ पे इन्होंने ओ एच दिया, उसके बाद यहाँ इन्होंने बी आर दिया और यहाँ इन्होंने एन एच टू दिया, ठीक। मान लीजिए यहाँ पर उन्होंने सी एच थ्री दे दिया, यहाँ पर उन्होंने बी आर दिया और यहाँ पर उन्होंने एच दिया और यहाँ पर उन्होंने एच दिया, ठीक। इसके बाद <clears throat> ऑप्शन डी में उन्होंने मान लीजिए आपको ऐसा क्वेश्चन दे दिया, सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे एच दिया, यहाँ पे एच दिया, ठीक, और यहाँ पर मिथाइल दिया आपको, यहाँ पर इथाइल दिया। मल्टीपल करेक्ट ये आंसर हो सकता है। आइए देखते हैं। फर्स्ट वाला क्या जीआई शो करेगा, ये लास्ट क्लास में आपको पढ़ाया था, याद है, करेगा। ये क्या है, डाई सब्स्टिट्यूटेड है, साइक्लोएल्केन है और दो अलग अलग कार्बन पे सेम ग्रुप लगे हुए हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ये आपको पढ़ाया था, ए और ए हो तो ये क्या है आपका डाई सब्स्टिट्यूटेड है, तो ये करेगा। <clears throat> तो फर्स्ट वाला आपका करेगा, इस पर मैंने टिक कर दिया। सेकंड वाला देखो जरा, सेकंड वाले में क्यूमुलिन है, हाँ है, क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड लगातार आ रहा है, तो क्यूमुलिन का एग्जाम्पल है, तो ये क्यूमुलिन वाला केस है, ठीक। एक दो तीन चार, चार तो क्या है इवन है, फोर तो क्या है इवन है, तो आगे कुछ चेक करना ही नहीं है, ये नहीं करेगा, इसको हम क्रॉस कर देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखिए ध्यान से, ये भी क्यूमुलिन है क्योंकि कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड कॉन्सेक्यूटिवली आ रहा है, लगातार आना चाहिए, ठीक, डबल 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 इस तरीके से, ठीक। नाउ एक दो तीन चार पांच, चेक कर लो, एक डबल बॉन्ड, दो डबल बॉन्ड, तीन डबल बॉन्ड, चार डबल बॉन्ड, पांच डबल बॉन्ड, ठीक। पांच क्या है, ऑड है। सुन लो, ऑड देखते ही बच्चे कहते हैं यस करेगा। <laughs> सुनो भाई, ये नहीं पढ़ाया है कि ऑड देखते ही करेगा। Odd number of double bonds अगर कॉन्सेक्यूटिवली आ रहे हैं तो कर सकता है, करेगा नहीं, कर सकता है। अब आपको चेक करना है, क्या चेक करना है, एक्सट्रीम कार्बन्स पे आपको चेक करना है कि ग्रुप अलग अलग हैं कि नहीं है। सबसे पहले ये वाले कार्बन पे चेक किया तो ये C S three B R अलग अलग है, लेकिन यहां प्रॉब्लम है, ऑड हैं बट ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन सेम है ये वाले कार्बन पे, but on extreme right carbon atom, extreme right carbon atom पे क्या है बताइए, सेम एटम्स है, सेम हाइड्रोजन एटम है, तो इस वजह से फेल हो गया ये, ठीक है ना। अगर यहाँ डिफरेंट होते इस कार्बन पे दोनों ग्रुप, तब ये कर लेता। नेक्स्ट देखिए, इसको देखिए, अब ये तो बहुत सिंपल है यार, कार्बन कार्बन बीच में डबल बॉन्ड है तो तुम पहले ही पढ़ के आए हो, ठीक है ना, ये तो तुम पहले ही पढ़ के आए हो। अच्छा एक चीज़ और इसमें थोड़ा सुधार करिए, क्वेश्चन में मान लीजिए उसने ऐसा दिया आपको और यहाँ ट्रिपल बॉन्ड दे दिया, ठीक, तो अगर तुम <laughs> देखना भी चाहो तो कार्बन कार्बन बीच में डबल बॉन्ड एक ही बॉन्ड है, वैसे ऐसे कंपाउंड तुम पढ़ चुके हो, बट फिर भी वन क्या होता है, ऑड होता है, ऐसे सोच लो, है ना, ऑड होता है तो कर सकता है, और कर सकता है तो एक्सट्रीम कार्बन्स पे आप ग्रुप को चेक करिए। यहाँ पे देखिए इस कार्बन पे मिथाइल इथाइल अलग अलग है, इस कार्बन पे ये देखिए ये कुछ और है और ये हाइड्रोजन है, तो अलग अलग है, तो ये करेगा, ठीक, तो ये शो करेगा, ये लीजिए इस तरीके से, ठीक। नाउ तो इसका जो आंसर आ रहा है वो क्या आ रहा है, ऑप्शन ए एंड डी, ठीक। इसका जो आंसर आ रहा है वो क्या है, option A and option D, ठीक, इस तरीके से। तो पहली कैटेगरी थी आपकी क्या, Cummulenes, ओके। अब दूसरी कैटेगरी जो है, ध्यान से सुनिए, देखिए पहली कैटेगरी आपकी कौन सी थी, Cummulenes, ठीक। तो Cummulenes में क्या है आपका, कार्बन कार्बन के बीच में double bond double bond double bond ऐसे आते चले आते हैं, और अगर odd number of double bond होंगे तो it will exhibit GI, ठीक। अब इसी में ध्यान से सुनिएगा, इसी में आपको जो सेकंड पढ़ना है, आप इसको सेकंड बोल दो, जो बोलना है बोल दो भाई, सेकंड है ना, इसको हम फर्स्ट कर लेते हैं Cummulenes को। टोटल आपको चार केस पढ़ने हैं स्पेशल केस में। <clears throat> ये आपका फर्स्ट केस था, ऐसा बोल सकते हो, ठीक। अब जो सेकंड केस है वो सेकंड केस क्या है आपका, सेकंड केस है आपका Spiranes. अब देखिए Spiranes क्या होते हैं, है ना, समझिएगा जरा, Spiranes क्या होते हैं। स्पायरन में पता है आपको क्या मिलेगा, लगातार आपको क्या मिलेंगी, रिंग मिलेंगी। सुना, Cummulenes में क्या होता था, लगातार कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड। अब यहां पर लगातार आपको रिंग्स मिलेंगी, ठीक। तो लगातार जब आपको रिंग्स मिलेंगी तो ऑड नंबर ऑफ रिंग्स यदि आ गए काउंट करने पर Cummulenes की तरह, Cummulenes में क्या था, odd number of double bond, तो जीआई एग्जिबिट करेगा। यहां पर ऑड नंबर ऑफ रिंग्स यदि आपको दिखाई पड़ गई तो वो करेगा, जीआई एग्जिबिट करेगा, ठीक। तो Spiranes क्या होते हैं, ऐसे कंपाउंड जिसमें आपको कॉन्जिक्यूटिव, ठीक, यानी कि लगातार रिंग्स आपको देखने को मिलेंगी, सही है। यदि आपको odd number of consecutive rings देखने को मिल गई, क्या odd number of कॉन्सिक्यूटिव रिंग्स यदि आपको देखने को मिल गई, so it will exhibit, it will exhibit GI, तो वो जीआई एग्जिबिट करेगा, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए, आइए मैं आपको दिखाता हूं एक कंपाउंड, है ना, बात समझिए कुछ इस तरीके से। ये एक रिंग है, ठीक, और इससे कनेक्टेड ये दूसरी रिंग है, ये इससे कनेक्टेड ये इस तरीके से ये तीसरी रिंग है, ठीक। और मान लीजिए ये वाले कार्बन पे और ये वाले कार्बन पे ए और बी इस तरीके से लगे हुए हैं, ठीक, ए और यहाँ बी, ठीक, ये ए और यहाँ बी। अब आप चेक कर लो कितनी रिंग्स हैं, वन टू थ्री, थ्री रिंग्स हैं, ठीक है, तो ऑड नंबर ऑफ रिंग्स है, ठीक। और जो एक्सट्रीम कार्बन है ये वाला और ये वाला, इस पे डिफरेंट ग्रुप है, इस पे भी डिफरेंट ग्रुप है, ठीक है ना। तो ऑड नंबर ऑफ रिंग्स हैं और एक्सट्रीम कार्बन्स पे क्या है आपका, डिफरेंट ग्रुप है। So it will show yes, इसका आंसर यस आ गया, बस अब इतना नहीं लिख रहा हूं मैं, समझ जाना है ना। Yes it will exhibit GI. और एक बात और बता देता हूं, यहाँ सिस और ट्रांस भी पॉसिबल है, ठीक, वो आप देख लेना, दोनों एक एक तरफ हैं तो ये सिस हो गया, ठीक है, यहाँ सिस और ट्रांस भी पॉसिबल होंगे। हाँ, ऊपर वाला क्या है सिस और नीचे वाला क्या है ट्रांस, ठीक है ना, ये हो गया, बस क्या दिक्कत है। अब मान लो एक छोटा सा आपको सवाल दे देते हैं, ठीक, कुछ ऐसा ए बी ए बी, बताइए इसका आंसर यस और नो। इसका आंसर यस और नो, तो जवाब है नो। क्यों? क्योंकि एक दो तीन चार, चार क्या है इवन है, तो इसका आंसर आएगा नो। एक्सट्रीम कार्बन पे ग्रुप आपके अलग अलग लगे हुए हैं, वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर आपके जो नंबर ऑफ रिंग्स हैं वो क्या आ रहे हैं, इवन आ रहे हैं, तो इवन में शो नहीं करेगा, ठीक। अब सुनो, आपने क्या देखा, Cummulenes का केस देखा, आपने क्या देखा, स्पायरन का केस देखा। आप कभी कभी ऐसा मिल सकता है स्पायरन प्लस Cummulenes आपको साथ साथ मिल सकते हैं। तो case number three, spiranes plus cummulenes, spiranes plus cummulenes आपको साथ साथ मिल सकते हैं। मतलब कुछ नहीं करना है आपको, स्पायरन यानी कि रिंग भी दिखाई पड़ेगी और उसी के साथ साथ आपको डबल बॉन्ड भी दिखाई पड़ेगा, ठीक, रिंग डबल बॉन्ड ऐसा। बस आपको क्या करना है, सबको काउंट करना है, कितने रिंग है और कितने डबल बॉन्ड है, सबको काउंट कर लो। अगर ऑड आ रहा है, जैसे कि दो रिंग है एक डबल बॉन्ड है, तो two plus one three odd आ जाएगा, ठीक, तो बस ऑड आना चाहिए, ठीक है ना। तो odd number of, odd number of spiranes plus cummulenes can exhibit GI. Can exhibit क्यों लिखा, क्योंकि एक्सट्रीम कार्बन्स पे आपको ग्रुप भी तो देखने पड़ेंगे ना, सेम है कि नहीं है, ठीक है ना। जैसे कि मान लीजिए मैंने एक एग्जांपल दिया आपको कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे डबल बॉन्ड, ये ऐसे ए बी, ठीक, ए बी, ठीक। अब चेक करना जरा ध्यान से सुनो, मैं येलो कलर से टिक लगा रहा हूँ, एक रिंग, फिर एक डबल बॉन्ड, फिर एक रिंग, टोटल कितना हो गया थ्री, वन टू थ्री, ठीक। देखो पता है ये सब क्या चल रहा है, मैं आपको बताता हूँ ये सब क्या चल रहा है, थोड़ा आप साइड में समझ लो यदि आप चाहते हो समझना तो। सुनो, पता है इसकी हालत पहले कुछ ऐसे, मतलब ऐसे समझो आप, C double bond C double bond C double bond C, ऐसा कुछ कंपाउंड रहा होगा, ऐसे समझो, ठीक है ना। देखो आपने पढ़ा था क्या कि एक पाई बॉन्ड की, एक पाई बॉन्ड का डीयू कितना होता है वन, और एक रिंग का भी डीयू वन होता है। सुनो, वन पाई बॉन्ड का जो डीयू होता है वो कितना होता है वन, ठीक, और वन रिंग का भी डीयू कितना होता है वन, समझे। तो सुनो, अगर यहां पर आप निकालोगे है ना डीयू, तो एक दो तीन डीयू आएगी भाई, तीन पाई बॉन्ड है तो थ्री डीयू आएगी, तीन पाई बॉन्ड है थ्री डीयू आएगी। यहां पर भी कितनी डीयू आएगी, बात समझो, हुआ क्या कि ये वाले पाई बॉन्ड की जगह रिंग आ गई तो इसकी डीयू एक, ये वाले पाई बॉन्ड की जगह पाई बॉन्ड ही है तो इसकी भी डीयू एक, और ये वाले पाई बॉन्ड की जगह ये रिंग आ गई, समझे, तो इसकी भी डीयू एक, D U one, D U one, D one, इसकी भी डी यू थ्री, उसकी भी डी यू थ्री। तो जैसा Cummulenes में था कि अगर आपको odd number of double bond मिल जाते थे, ठीक, तो वो जीआई शो करता था, वही चीज तो है यार। उसकी भी डी यू थ्री है, पाई बॉन्ड उसमें तीन है, यहाँ पर तीन पाई बॉन्ड तो नहीं है, लेकिन एक पाई बॉन्ड की वजह से वन डी यू यहाँ से और दो रिंग की वजह से एक डी यू यहाँ से, एक डी यू यहाँ से, डी यू चेंज नहीं हो रही है ना, तो जीआई ये भी शो करेगा। मोटी मोटी बात ध्यान से सुनिए, बस आपको रिंग, पाई बॉन्ड और रिंग काउंट कर लेना है, एक दो तीन, समझे। आ, पाई बॉन्ड का मतलब मेरा मतलब है डबल बॉन्ड, ठीक, रिंग डबल बॉन्ड, रिंग एक, एक डबल बॉन्ड दो और एक रिंग, टोटल हो गया तीन, और तीन क्या होता है ऑड नंबर होता है, ठीक। तो इसका आंसर आएगा यस, ठीक, क्योंकि टू रिंग्स हैं यहाँ प्लस वन डबल बॉन्ड है, आंसर टोटल। और एक्सट्रीम कार्बन्स पे अलग अलग ग्रुप्स हैं, टोटल आ गया थ्री, और थ्री कैसा है ऑड है, ठीक। आइए क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, क्वेश्चन जीआई एग्जिबिट और नॉट, नॉट, ओके। और एक चीज़ और नोट कर लीजिएगा कॉपी में, रिंग का साइज मैटर नहीं करता है भाई, रिंग चाहे तीन कार्बन की हो, चाहे चार कार्बन की हो, चाहे पांच कार्बन की हो, ठीक है, रिंग तो रिंग होती है, एक रिंग का ड्यू एक ही तो होगा। सुन लो भाई, रिंग चाहे तीन कार्बन की हो, चाहे रिंग चार कार्बन की हो, चाहे रिंग पांच कार्बन की हो, एक रिंग का एक ही ड्यू तो होता है। तो रिंग का साइज मैटर नहीं करता है कि रिंग में कितने कार्बन है, बस आपको रिंग काउंट करनी है, ठीक।
नोट लगा लीजिए यहाँ पर, size of ring does not matter, ring का साइज मैटर नहीं करता है, ठीक है ना, रिंग का साइज मैटर नहीं करता है, ठीक है स्टूडेंट्स। अब आइए सवाल मैं आपको देता हूँ। तो क्वेश्चन उसने दिया, इसमें से आपको चूज करना है। पहला सवाल ये इस तरीके से एक हेक्सागोनल रिंग दी हुई है आपको, ठीक, यहाँ फिर डबल बॉन्ड है, उसके बाद आपको एक चार कार्बन की रिंग इस तरीके से दी हुई है, यहाँ ड्यूटीरियम लगा हुआ है, यहाँ ट्राइटियम लगा हुआ है, ठीक, उसके बाद यहाँ बी आर लगा हुआ है और यहाँ पे एन एस टू लगा हुआ है, ठीक। फिर बी ऑप्शन में उसने आपको दिया कुछ इस तरीके से एक रिंग, ठीक, इसके साइड में दूसरी रिंग और ये ऐसे तीसरी रिंग, ठीक, फिर डबल बॉन्ड, यहाँ पे H और यहाँ पे ट्राइटियम, उसके बाद यहाँ पे OH लगा हुआ है, ठीक, यहाँ पे Cl लगा हुआ है, ठीक। ऑप्शन सी में उसने आपको दिया कुछ ऐसा आई बी आर, ठीक, और यहाँ पर उसने दिया मान लीजिए आपको C H double bond C S two, और यहाँ पर उसने दिया आपको क्या एन एस टू, ठीक। एक और ऑप्शन मैं आपको देता हूँ, ऑप्शन डी इज यहाँ बी आर, यहाँ एन एस टू, ठीक, और यहाँ उसने एच दिया और यहाँ उसने सी एल दे दिया, ठीक है। चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स, सबसे पहले वाला। अब देखो यहाँ रिंग है, एक रिंग है, फिर एक डबल बॉन्ड है, एक रिंग है, टोटल आंसर कितना आ गया थ्री, जो कि ऑड है, ठीक। और एक्सट्रीम कार्बन पे अलग अलग ग्रुप है, एक्सट्रीम कार्बन पे अलग अलग ग्रुप है, तो ये आपका शो करेगा क्योंकि स्पायरन प्लस Cummulenes है, ये स्पायरन प्लस Cummulenes वाला केस है, ठीक। यहाँ पे देखो एक रिंग, दो रिंग, तीन रिंग और एक डबल बॉन्ड है, तो आंसर चार आ गया। चेक कर लो, एक दो तीन और चार, ठीक। तो ये स्पायरन प्लस Cummulenes तो है, लेकिन यहाँ पर आंसर फोर आ गया जो कि इवन है, तो इट विल नॉट शो. हालांकि एक्सट्रीम कार्बन पे हाइड्रोजन और ये देखो ना, ये दोनों अलग अलग ग्रुप है ना, ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का आइसोटोप है, ठीक, ये ओ एच, ये क्लोरीन है, ठीक। आई एम वेरी सॉरी, ये मैंने कहाँ लगा दिया यार, यहीं पे लगा हुआ है, ठीक। फिर भी ये कर तो नहीं रहा है क्योंकि एक दो तीन चार हो गया ना। ये वाला देखो, रिंग देखो कितनी है यहाँ पर, एक दो तीन चार पाँच है ना, पाँच ऑड होता है। अब ये वाले कार्बन पे ये अलग ग्रुप लगा हुआ है, ये अलग ग्रुप लगा हुआ है, सही है। और इसी तरीके से ये वाले कार्बन पे ये अलग ग्रुप है और ये अलग ग्रुप है, सही है, तो ये भी करेगा।
उसके बाद यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर डबल बॉन्ड कितने, Cummulenes का केस है, एक दो तीन चार पाँच, ऑड है, ये वाले कार्बन पे अलग अलग ग्रुप, ये वाले कार्बन पे अलग अलग ग्रुप, तो ये भी आपका करेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आंसर क्या आ जाएगा, option A, option C and option D will exhibit GI. ठीक, अब एक और केस पढ़ना है, फिर हम एक नया टॉपिक, फिर हम नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट क्लास में करेंगे। यहाँ पे देखिए जरा, आप इसको केस फोर्थ बोल सकते हो। इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, Cycloalkanes प्लस Alkenes देखने को मिलेंगे आपको। क्या, Cycloalkanes और प्लस Alkenes आपको देखने को मिलेगा। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, यहाँ पर आप काउंट करोगे तो इवन आएगा, उसके बावजूद भी क्या पता ये सुन लो, बताता हूं मैं आपको। देखो क्या, मान लो कुछ ऐसा है, एग्जाम्पल की हेल्प से ही आपको समझ में आएगा। और यहाँ पे डबल बॉन्ड इस तरीके से, ठीक, फिर यहाँ पे ऐसे एच लगा हुआ है और यहाँ ऐसे बी आर लगा हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऐसे ओ एच लगा हुआ है, ठीक। उसके बाद बस यही है। अब ये कंपाउंड उसने आपको दे दिया, इसको भी गायब कर दो, ऐसा करके दे दिया, ठीक। अब इसको मैं आपको सही सही दिखाता हूँ कि चल क्या रहा है पहले तो, ठीक। ये देखिए, यहाँ एक कार्बन रहा होगा और इस पे ऐसे हाइड्रोजन छुपा के लिखा हुआ, ठीक। फिर इस कार्बन पे तीन वैलेंसी कंप्लीट है, एक हाइड्रोजन रहा होगा। ये एक कार्बन है जिसकी चारों वैलेंसी कंप्लीट है, और इस कार्बन पे बच्चों, ठीक है, एक हाइड्रोजन ऐसे रहा होगा और एक हाइड्रोजन ऐसे रहा होगा, ठीक। ये चीज़ है। अब सुनो, बहुत ध्यान सुनना, बहुत ध्यान सुनना। ये साइक्लो एल्केन टाइप का है और ये एल्कीन है, तो ये रिंग हो गई साइक्लो एल्केन और ये एल्कीन हो गई, ठीक। तो अगर आप यहां पर काउंट करोगे तो एक रिंग है और एक डबल बॉन्ड है, एक रिंग है प्लस एक डबल बॉन्ड है, मतलब आंसर कितना आ रहा है, वन प्लस वन टू, और टू क्या है, इवन नंबर है भाई। ये आपका स्पायरन और Cummulenes का केस है, एक रिंग है एक डबल बॉन्ड है, तो वन प्लस वन टू इवन, तो आपके हिसाब से नहीं करना चाहिए, लेकिन ये करेगा कैसे, सुनो। ऐसे केसेस में आप क्या करो, मैं आपको बताता हूं, ध्यान से चेक करो। देखो देखो, अगर आप इस पूरे को सिस्टम मानोगे तब तो वन रिंग और वन डबल बॉन्ड, आंसर टू आ रहा है, इवन है, it will not show, then it will not show, ठीक। लेकिन अगर आप इसको सिस्टम मानोगे किसको? इसको। अगर आप इतने पोर्शन को लोगे, कितने को? इतने को, ध्यान सुनना, ये इतने को सिस्टम माने अगर हम, ठीक, तो आपकी रेस्ट्रिक्टेड साइड ये हो जाएगी एक, ये वाला कार्बन, और दूसरी रिस्ट्रिक्टेड साइड ये वाला कार्बन हो जाएगा। अब देखो इस कार्बन पे अलग अलग ग्रुप है, ये तो सेटिस्फाई हो गया। इस कार्बन पे क्या अलग अलग ग्रुप हैं, ध्यान से सुनना, इस कार्बन से एक तो ये जुड़ा हुआ है, अब ये जो कुछ भी है, और इस कार्बन पे यहां से ये जुड़ा हुआ है, यार ये सी एस टू है और ये कुछ और है, ये देखो सी एच ओ एच है, तो ये अलग है और ये अलग है, तो ये दोनों क्या है, टू डिफरेंट ग्रुप्स हैं। किसके लिए? ये वाले कार्बन के लिए, और ये वाले कार्बन के लिए ये दोनों टू डिफरेंट ग्रुप्स हैं, तो करेगा ये, इसका आंसर आएगा यस। फिर से ध्यान से सुनो, जब तुम्हें क्या मिल जाए, साइक्लोएल्केन और एक एल्कीन मिल जाए, तो तुरंत सावधान हो जाना, ठीक। पहले अगर तुम पूरे सिस्टम को देखोगे तो एक रिंग और एक डबल बॉन्ड, तो इस पूरे सिस्टम के लिए तो नहीं करेगा क्योंकि आंसर टू आ रहा है इवन, ठीक। लेकिन अगर केवल इतना लोगे, ये केवल इतना लोगे, ठीक, तो ये रिस्ट्रिक्टेड साइट होगी, ये रिस्ट्रिक्टेड साइट होगी। इस कार्बन पे चेक कर लो अलग अलग ग्रुप है, इस कार्बन पे चेक कर लो अलग अलग ग्रुप है, बस बात बन जाएगी, करेगा। अब आपको मैं और एग्जांपल इसके देता हूं तो आपको क्लियर होगा, ऐसे नहीं क्लियर होगा। जैसे कि मान लीजिए कंपाउंड आपको दिया कुछ इस तरीके का, यहाँ कार्बन उसने दिया आपको, और नहीं भी देगा तो आपको तो पता ही कार्बन होगा यहाँ पे, ठीक है ना। या मान लो एक काम कर लो, ऐसा दे दिया उसने, ठीक। चलो मान लो यही कंपाउंड उसने आपको दे दिया, पहले इसकी हालत देखो कि ये चल क्या रहा है ना। तो यहाँ पे देखते हैं भाई इसकी हालत चल क्या रहा है, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, समझिए ज़रा। यहाँ कार्बन होगा, यहाँ भी कार्बन होगा, यहाँ भी कार्बन होगा, यहाँ भी कार्बन होगा, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, इस पर दो हाइड्रोजन होंगे, ठीक, इस पर भी दो हाइड्रोजन होंगे, ठीक, इस पर भी दो हाइड्रोजन होंगे, और यहाँ एक हाइड्रोजन होगा, इस पर दो हाइड्रोजन होंगे, ठीक, इसके चारों कंप्लीट है, यहाँ एक कार्बन होगा, कार्बन पे पक्का एक हाइड्रोजन होगा, और यहाँ सी एस थ्री होगा। अब सुनो, यदि आप पूरे सिस्टम को देखते हो तो आपको क्या मिलेगा, ये साइक्लोएल्केन है तुम्हारा और ये एल्कीन है, तो साइक्लोएल्केन और एल्कीन का केस है ये, तो तुरंत सावधान हो जाइए। आंसर क्या आ रहा है, एक रिंग है और एक डबल बॉन्ड है, तो एक रिंग है और एक डबल बॉन्ड है, तो आंसर कितना आ रहा है बताओ, आंसर आ रहा है टू, जो कि इवन है, तो आपके हिसाब से नहीं करना चाहिए, तो ठीक है, लेकिन वो तो तब नहीं करेगा ना जब तुम पूरा सिस्टम ले रहे हो, इस पूरे को तुमने सिस्टम लिया है ना, then it will not show, it will not show, ठीक। लेकिन यदि तुम केवल इतने को ले रहे हो तो इस कार्बन पे दो अलग अलग और इस कार्बन पे देखो, इस कार्बन से डायरेक्टली अटैच कौन सा है, ये वाला है, ये तो कॉमन आ रहा है दोनों के लिए, इधर के लिए भी, इधर चलोगे तब भी यहीं पहुंचोगे, इधर चलोगे तब भी यहीं पहुंचोगे। और इस कार्बन से यहाँ पे भाई ये अलग चीज़ है, C H two C H two और ये C H two C H B R है, तो ये दोनों क्या है तुम्हारे डिफरेंट ग्रुप्स। और यहाँ पे ये देखो, ये दोनों भी क्या है, डिफरेंट ग्रुप्स। तो इसका आंसर आएगा यस। इतने को देखोगे तो इसका आंसर आएगा यस, यानी कि फाइनली आंसर क्या आएगा, यस। तो साइक्लोएल्केन और साइक्लो साइक्लोएल्केन प्लस एल्कीन्स में सावधान रहना, हमेशा आंसर यस आए ऐसा ज़रूरी नहीं है। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए जरा, मान लीजिए सवाल कुछ ऐसा दिया उसने आपको, चलो मैं हाइड्रोजन वगैरह इस बार बना देता हूँ, आप समझ जाना है ना। ये ऐसा दिया, अब देखो जरा फिर से वही चीज़ है, यहाँ कार्बन होगा, इस पर दो हाइड्रोजन होंगे, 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 ठीक, यहाँ एक कार्बन होगा, यहाँ कार्बन, इस पर एक हाइड्रोजन होगा, ठीक। अब देखिए अगर आप पूरे को लेके चलोगे, है ना, समझ रहे होगे आप मैं क्या कह रहा हूँ, चलो यहीं समझा देता हूँ। अगर आप पूरे को लेके चलोगे, है ना, तब तो एक रिंग एक कार्बन तब तो नहीं करेगा, लेकिन अगर आप केवल इतने को लेके चलोगे तो इस कार्बन पे अलग अलग है, लेकिन इस कार्बन पे प्रॉब्लम है, क्योंकि इस कार्बन पे देखो ये इतना है C H two C H two, भाई पहुंचोगे तो आप सी एच बी आर पे, मतलब इधर से आओगे तब भी सी एच बी आर पे पहुंचोगे, इधर से आओगे तब भी सी एच बी आर पे पहुंचोगे, ये कॉमन हो गया, इसको छोड़ दो। यहाँ और इस कार्बन से कनेक्टेड यहाँ पर, ये तो यार सेम है, जो यहाँ लगा है वही तो यहाँ लगा है, सेम है, तो इसकी वजह से फेल हो गया, it will not show G I, ठीक, it will not show G I, correct. बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? हम्म, ओके, फिर से सुनो, इस कार्बन पे तो अलग अलग है, इस कार्बन पे ये वाला और ये वाला कैसा है आपका सेम है, इसको मत देखो सी एच बी आर को, क्योंकि इस रास्ते से चलोगे तब भी यहीं पहुंचोगे, इस रास्ते से चलोगे तब भी यहीं पहुंचोगे, उसको छोड़ो, वो कॉमन है। तो ये और ये सेम होने की वजह से, इस कार्बन पे ये और ये सेम होने की वजह से ये नहीं शो कर रहा है, वरना कर देता, ठीक। तो साइक्लो एल्केन और एल्कीन हमेशा करें ये भी ज़रूरी नहीं है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट क्लास में स्टार्ट करेंगे।